बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 9th class, आज हम chapter 3 dynamics के कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, Why does dust fly off when a hanging carpet is beaten with a stick? कि एक कारपेट है जिसको हैंग किया गया है और उस कारपेट को जब हम बीट करते हैं स्टिक की मदद से या किसी भी चीज़ की मदद से, तो उसमें से जो डस्ट होती है वो कैसे उड़ जाती है। ये बेसिकली इस सिचुएशन की बात कर रहे हैं। आपको डायग्राम की सूरत में अगर दिखाऊं तो ये आप देख सकते हैं कि एक कारपेट हैंग की हुई है, इसको जब हम स्टिक से मारते हैं या किसी भी चीज़ से मारते हैं तो इससे जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं वो कैसे फ्लाई ऑफ कर जाते हैं। बेसिकली इसमें इनर्शिया अप्लाई हो रहा है कि जब कारपेट के ऊपर डस्ट पार्टिकल्स मौजूद हैं और किसी भी चीज़ की मदद से कारपेट को हिट किया जाता है तो जो उसके डस्ट पार्टिकल्स हैं वो इनर्शिया की वजह से अपनी पोजीशन बरकरार रखने की कोशिश करते हैं, जबकि जो कारपेट है वो आगे की तरफ मूव कर जाती है, जिसकी वजह से वो डस्ट पार्टिकल्स वहाँ से फ्लाई ऑफ कर जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर 2 है, If your hands are wet and no towel is handy, अगर हाथ गीले हों और टॉवल मौजूद नहीं है, you can remove some of the excess water by shaking them. Why does this work? तो हम अपने हाथों को झाड़ते हैं, हाथों को हिलाते हैं तो उससे पानी की कुछ मिकदार नीचे गिर जाती है, पानी नीचे गिर जाता है जो हाथों पे लगा होता है। इसकी रीज़न क्या है? तो इसके पीछे भी वही रीज़न है जो क्वेश्चन नंबर 1 में थी, क्या इनर्शिया यहाँ पे अप्लाई हो रहा होता है। हाथों के ऊपर जो पानी मौजूद है, जब हम हाथों को हिलाते हैं, ज़ोर से शेक करते हैं, तो उससे क्या होता है कि हाथों के ऊपर मौजूद पानी इनर्शिया के बेस पे अपनी पोजीशन बरकरार रखने की कोशिश करता है, लेकिन वो हाथ तो आगे मूव कर जाता है, तो जो वाटर है वो उधर ही रुक जाता है इनर्शिया की वजह से, और फिर ग्रेविटी की वजह से वो नीचे गिर जाता है। तो इस तरीके से जो हमारे हाथों में पानी लगा होता है वो ज़ोर से हाथ हिलाने से रिमूव हो जाता है।
नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री है। Why a balloon filled with air move forward when it its air is released? एक बैलून के अंदर एयर फिल हुई हुई है और उसको जब छोड़ा जाता है तो वो फॉरवर्ड की तरफ मूव करता है, वो आगे की तरफ मूव करता है बैलून जब उसमें से एयर रिलीज़ हो रही होती है। तो इसको हम देख सकते हैं कि वो बैलून जिसके अंदर एयर फिल हुई होती है, जब हम उसको छोड़ते हैं तो उसमें से एयर एस्केप होती है, एयर निकलती है काफ़ी हाई प्रेशर के साथ। अब वो जो एयर उससे रिमूव हो रही है वो हमारे पास एक्शन है, ठीक है। और Newton third law of motion के मुताबिक हर एक्शन का एक रिएक्शन होता है। तो ये जो एयर इससे रिमूव हो रही थी, इसका रिएक्शन ये हुआ कि ये बैलून उसकी अपोजिट डायरेक्शन में मूव करना शुरू हो गया। तो यही बात क्वेश्चन में पूछी गई थी कि जब एयर रिलीज़ की जाती है तो बैलून फॉरवर्ड क्यों मूव करता है। तो ये Newton third law of motion के मुताबिक एक्शन एंड रिएक्शन का प्रोसेस यहाँ पर इन्वॉल्व होता है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर है। Why does a hose pipe tend to move backward when the fireman directs a powerful stream of water towards fire? कि जो हॉस पाइप होती है वो बैकवर्ड क्यों मूव करती है जब एक फायरमैन जो है, फायर फाइटर जो है, आग बुझाने के लिए उससे पानी की जो स्ट्रीम है, स्ट्रीम ऑफ वाटर, वो फायर की तरफ फेंकता है। तो उसमें भी वही रीज़न है जो इससे पिछले क्वेश्चन में थी कि जब यहाँ से वाटर काफ़ी हाई स्पीड से, काफ़ी हाई प्रेशर के साथ इजेक्ट होता है तो ये हमारे पास एक्शन है और इसका रिएक्शन जो होता है कि जो वो फायर हॉज है, जो हॉस पाइप है, वो उसके अपोजिट डायरेक्शन में मूव करती है। यानी कि अगर ये वाटर जो था, स्ट्रीम ऑफ वाटर, ये फायर की तरफ फेंका जा रहा है तो उसकी अपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि बैकवर्ड डायरेक्शन में ये हॉस पाइप मूव करेगी। तो यहाँ पर भी Newton third law of motion, action and reaction apply हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है। Your car is stuck in wet mud. Car stuck हो गई है वेट मड में, तो कुछ स्टूडेंट्स आपको उस जगह पर देखते हैं तो वो आपको देखते हैं कि आप मुसीबत में घिरे हुए हैं और वो आपको उस मुसीबत से निकालने के लिए जो कार की ट्रंक है, कार की डिग्गी है, उसमें बैठ जाते हैं। तो ये कैसे हेल्प करता है कार को वहाँ से निकालने में? तो बेसिकली अगर आप सिचुएशन देखें तो कोई आपकी जो कार है, कार के फ्रंट व्हील हैं और रियर व्हील्स हैं। अब जब वो ट्रंक के अंदर बैठेंगे तो ज़्यादा फोर्स किस पे पड़ेगी, ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा किन पे, रियर व्हील्स पे। तो इसका मतलब ये हुआ कि जितना ज़्यादा हम उसके ऊपर प्रेशर डालेंगे, जितना ज़्यादा वेट होगा, उतनी ज़्यादा फ्रिक्शन होगी रोड और टायर्स के दरमियान। तो ये जो वेट मड थी इसके अंदर कार फंस चुकी थी। तो जब ट्रंक के अंदर स्टूडेंट्स बैठे तो उस कार का जो वेट था उन रियर व्हील्स पे वो काफ़ी ज़्यादा हो गया। जब वेट ज़्यादा हुआ तो उसका इफ़ेक्ट ये हुआ कि कार को जब आगे मूव करवाया गया तो मड और कार के दरमियान जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन थी वो इंक्रीज़ कर गई थी पहले की निस्बत, तो वो कार वहाँ से निकल जाएगी। अगर फिर भी नहीं निकलती तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इंक्रीज़ कर दें, यानी कि वेट इंक्रीज़ कर दें ट्रंक पे, कार पे, तो फिर चांसेस हैं कि वो कार निकल जाए वहाँ से। तो बेसिकली, अ, स्टूडेंट्स जब ट्रंक के अंदर बैठे तो उससे ये हुआ कि जो, अ, वेट था वो इंक्रीज़ हुआ, यानी कि नॉर्मल रिएक्शन फोर्स इंक्रीज़ हुई, जिसकी वजह से फ्रिक्शन इंक्रीज़ हुई, तो, अ, जो कार थी वो इजीली बाहर आ गई। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स है, How does friction help you walk? Is it kinetic friction और स्टैटिक फ्रिक्शन? कि फ्रिक्शन हमें चलने में कैसे मदद देती है, ये स्टैटिक फ्रिक्शन होती है या काइनेटिक फ्रिक्शन होती है? तो बेसिकली हम क्या करते हैं, फुट की मदद से ग्राउंड को बैकवर्ड पुश करते हैं, और अगर उस दौरान में फ्रिक्शन मौजूद ना हो तो हम स्लाइड कर जाएंगे। जैसा कि जब हम आइस के ऊपर चल रहे होते हैं तो तब हम स्लाइड कर जाते हैं, गिर जाते हैं, ठीक है, यानी कि पाँव स्लिप हो जाता है। तो फ्रिक्शन फोर्स वो फोर्स है जो हमें चलने में मदद देती है। अब वो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन जो बॉडी पे उस वक्त अप्लाई हो रही होती है जब बॉडी रेस्ट में हो, उसको स्टैटिक फ्रिक्शन का नाम दिया जाता है। और वो फ्रिक्शन जो कि जब बॉडी मूव कर रही हो और उस वक्त उस पर अप्लाई हो रही हो तो उसको काइनेटिक फ्रिक्शन का नाम दिया जाता है। तो जब हम ग्राउंड पर चलते हैं फीट की मदद से, तो फीट कुछ मोमेंट के लिए वहाँ पे रेस्ट में होते हैं। अब जब वो रेस्ट में है तो इसका मतलब ये हुआ कि वहाँ पे स्टैटिक फ्रिक्शन अप्लाई हो रही होगी फीट और ग्राउंड के दरमियान, तो इस वजह से हमें चलने में स्टैटिक फ्रिक्शन मदद देती है, काइनेटिक फ्रिक्शन मदद नहीं देती। यानी कि इस केस में जो फ्रिक्शन इन्वॉल्व होती है वो स्टैटिक फ्रिक्शन होती है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन है, The parking brake on a car causes the rear wheels to lock up. जो पार्किंग ब्रेक होती है उसकी मदद से क्या होता है, जो कार के रियर व्हील्स हैं वो लॉक हो जाते हैं। What would be the likely consequences of applying the parking brake in a car? What is the rapid motion? कि जब रियर व्हील्स को प्रेस किया, अचानक ब्रेक अप्लाई कर दी जाए तो उसकी वजह से रियर व्हील्स लॉकअप हो जाते हैं। अब अचानक ब्रेक अप्लाई करने से होगा क्या, वो हमने सिचुएशन बतानी है।
तो बेसिकली वो पार्किंग ब्रेक यानी कि हैंड ब्रेक की बात कर रहा है। तो पार्किंग ब्रेक जब अप्लाई की जाती है, जब कार मूव कर रही हो, मोशन में हो, तो जो रियर व्हील्स होते हैं वो स्किड कर जाते हैं। रियर व्हील्स उसने बताया था ना, लॉकअप हो जाते हैं। लॉकअप हो गया यानी कि उन्होंने मूव करना छोड़ दिया। मूव करना तो छोड़ दिया, लेकिन वो रेस्ट में आने के लिए, कार को रेस्ट में आने के लिए ज़ाहिर सी बात है एक स्पीड में मूव कर रही थी, तो उसको रेस्ट में आने के लिए कार स्किड करेगी। To skid across the road. तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो फ्रिक्शन है जो एक्ट कर रही है रियर व्हील्स की में, वो काइनेटिक फ्रिक्शन है, जो कि smaller in magnitude than the static friction experienced by the front wheel. तो फ्रंट व्हील में जो स्टैटिक फ्रिक्शन मौजूद होती है उसकी निस्बत कम होती है काइनेटिक फ्रिक्शन। तो इसके नतीजे में क्या होता है कि रियर व्हील्स ओवरटेक कर जाते हैं फ्रंट व्हील्स को, जिसकी वजह से कार जो है वो स्पिन कर जाती है और वो मूव करवाती है रियर व्हील्स को फर्स्ट। तो इस यानी कि जब ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो जाए कि जब कार की पार्किंग ब्रेक या हैंड ब्रेक अचानक लगा दी जाए तो कार जो है वो रियर व्हील्स उसके लॉकअप हो जाएंगे, तो कार स्किड कर जाएगी। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर एट है, Why is the surface of a conveyor belt made rough? Conveyor belt यानी कि इसकी बात हो रही है, आपने एयरपोर्ट पे देखा होगा कि वहाँ पर जब जाने लगते हैं तो अपना जितना भी लगेज होता है, सामान होता है, वो एक जगह पर रखा जाता है, तो वो हमारे पास कन्वेयर बेल्ट होता है जिसके ऊपर वो सामान मूव करता हुआ आगे की तरफ जाता है। क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि कन्वेयर बेल्ट को रफ़ क्यों बनाया जाता है। तो बेसिकली अगर स्मूथ सरफेस हो और उसके ऊपर सामान रखें तो स्मूथ सरफेस की वजह से स्मूथ सरफेस और उस सामान के दरमियान, उस लगेज के दरमियान जो फ्रिक्शन है वो बहुत कम होगी, तो इस वजह से मे बी पॉसिबल कि बेल्ट चलता रहे और वो सामान उधर ही रुका रहे फ्रिक्शन ना होने की वजह से। तो इसको रफ़ इसलिए बनाया जाता है ताकि इसकी फ्रिक्शन ज़्यादा से ज़्यादा हो और उस लगेज और इस बेल्ट के दरमियान में फ्रिक्शन जितनी ज़्यादा होगी वो इजीली उस बेल्ट के साथ साथ मूव करता रहेगा। अगर फ्रिक्शन नहीं होगी तो इनर्शिया की वजह से वो जो लगेज उसके ऊपर है वो अपनी पोजीशन बरकरार रखने की ट्राई करेगा, यानी कि वो उधर ही रुका रहेगा और बेल्ट मूव करती रहेगी। तो इसलिए इस कन्वेयर बेल्ट को रफ बनाया जाता है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर नाइन है, Why does a boatman tie his boat his pillar before allowing the passengers to step on the river bank? कि बोट के अंदर जो पैसेंजर्स मौजूद हैं, जो बोटमैन है वो बोट को पहले किनारे पर लाकर बांधता है, रस्सी उसकी बांधता है और उसके बाद पैसेंजर्स को अलाउ करता है कि वो उस कश्ती से उतरें, बोट से नीचे उतरें। इसकी रीज़न क्या है? इस तरह ना बोट को बांध दिया जाता है किसी चीज़ से, उसके बाद उनको कहा जाता है कि आप बोट से उतरें। तो उसकी रीज़न ये है कि बोट के ऊपर जो पैसेंजर्स हैं वो जब बोट के ऊपर चलेंगे तो वो जिस तरह हम ज़मीन पे चलते हैं तो अपने फुट की मदद से ज़मीन को बैकवर्ड पुश करते हैं, तो वो उस बोट को बैकवर्ड पुश कर रहे होंगे। अब उस बैकवर्ड पुश होने के नतीजे में बोट और वाटर के दरमियान तो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन मिनिमम होती है, तो उस पुश के नतीजे में मे बी वो बोट जो है वो बैक की तरफ धकेली जाए, उसके ऊपर फोर्स लगे और वो फोर्स इतनी हो कि वो पीछे की तरफ मूव कर जाए। उसके मूव करने से जो पैसेंजर्स हैं वो भी गिर सकता है और दूसरी बात वो बोट जो एक किनारे पे थी वो भी पानी के अंदर चली जाएगी, तो फिर उसको दोबारा वापस पानी के अंदर लाने के लिए भी एक और बोट पे जाना पड़ेगा उसको। तो ज़्यादा ये है कि पैसेंजर को डेंजरस है इसमें। तो बेसिकली क्या है कि third law of motion apply हो रहा है कि एक्शन एंड रिएक्शन जो है वो इस पे इम्प्लीमेंट होके पैसेंजर को पैसेंजर को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं और बोट भी पानी के अंदर वापस जा सकती है। तो उस चीज़ से बचने के लिए बोट को पहले किनारे पर बांध दिया जाता है और उसके बाद अलाउ किया जाता है कि वो पैसेंजर्स बोट से बाहर आएँ। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर टेन है, in uniform circular motion is the velocity constant, is the acceleration constant, explain. Uniform circular motion में क्या वेलोसिटी कांस्टेंट होती है और एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है, इसको हमने एक्सप्लेन करना है। तो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की अगर हम बात करें तो पहले हम वेलोसिटी की बात करें तो वेलोसिटी हम जिस भी पॉइंट पे देखते हैं हर पॉइंट पे ये रेड एरो जो शो किए गए हैं ये वेलोसिटी की डायरेक्शन को शो किए गए हैं। तो हर पॉइंट पे वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज हो चुकी है। इसका मतलब ये है कि वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं रहेगी, वो चेंज होती रहेगी हर पॉइंट पे। लेकिन अगर एक्सेलरेशन की बात की जाए तो आप हर पॉइंट पे देखें तो एक्सेलरेशन की जो डायरेक्शन है वो टूवर्ड्स मीन पोजीशन है। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन हमेशा सेंटर की तरफ होता है, उसकी डायरेक्शन सेंटर की तरफ होती है। तो इस वजह से सर्कुलर मोशन के दौरान जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है वो कांस्टेंट रहेगा, लेकिन जो वेलोसिटी है वो कांस्टेंट नहीं रहेगी। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर इलेवन है, you tie a brick to the end of a rope and whirl the brick around you in horizontal circle. कि एक ब्रिक को एक रस्सी के साथ बांधा और उसको सर्कल में घुमाना शुरू कर दिया, हॉरिजॉन्टल सर्कल में घुमाना शुरू कर दिया। Describe the path of the brick after you suddenly let go of the rope. अब उसके बाद ब्रिक की डायरेक्शन बतानी है कि आप अचानक अगर रस्सी को छोड़ देते हैं तो उस सूरत में ब्रिक किस डायरेक्शन में मूव करेगी। तो ये सिचुएशन बयान की गई है कि आप यहाँ पर खड़े होकर एक रोप के साथ एक ब्रिक बांध देते हैं और उसको सर्कल में मूव करवाना शुरू कर देते हैं हॉरिजॉन्टली। तो अचानक अगर आप एक पॉइंट पर जाकर उस ब्रिक की जो रस्सी है वो छोड़ देते हैं तो उस सूरत में वो ब्रिक किस डायरेक्शन में मूव करेगी। तो वो ब्रिक जिस भी पॉइंट पर मौजूद होगी उस पॉइंट पर वो brick towards the tangent of the circle move कर जाएगी। यानी कि रेडियस की ये वाली लाइन है ना, तो इस रेडियस से परपेंडिकुलर जो होगा वो टेंजेंट बनेगा, तो इस डायरेक्शन में मूव कर जाएगी। अगर यहाँ पे आके ब्रिक को छोड़ा जाता तो वो इस डायरेक्शन में मूव करती, जहाँ पे लाके छोड़ा जाता तो इस डायरेक्शन में, यानी कि towards the tangent of the circle, radius of the circle वो मूव कर जाएगी। तो ऐसा क्यों होगा? ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से ऐसा होगा कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो है वो जब ऑब्जेक्ट मूव कर रहा होता है तो वो सेंट्रीपीटल फोर्स की वजह से सर्कल में मूव कर रहा होता है, लेकिन जब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इंक्रीज कर जाती है तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स वो फोर्स होती है जो किसी भी ऑब्जेक्ट को away from the circle move करवाने की ट्राई करती है। तो जो ही रोप को छोड़ा गया तो वो उस ब्रिक को अवे फ्रॉम द सर्कल ले जाएगी और किस डायरेक्शन में लेके जाएगी? Tangent to the circle. Next हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, Why is the posted speed for a turn lower than the speed limit on most highways? कि जो स्पीड पोस्ट की गई होती है टर्न पे वो कम होती है स्पीड लिमिट जो ज़्यादा हाईवेज पे दिखाई गई होती है, यानी कि जो टर्न पे स्पीड लिखी गई होती है वो कम क्यों होती है? तो जो पोस्टेड स्पीड होती है टर्न पे वो लोअर देन होती है the speed limit most highways पे जो लिखी होती है। इसकी वजह क्या है कि मोशन के दौरान ज़्यादातर हाईवेज़ पे स्पीड की वजह से जो फ्रिक्शन होती है वो काफ़ी लो होती है, लेकिन स्लो मोशन के दौरान जो फ्रिक्शन होती है वो इंक्रीज़ कर जाती है। इस वजह से जो टर्न स्पीड है वो लोअर देन होती है speed limit on most highways. तो यहाँ तक हमारे पास इस चैप्टर के कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस थे। मज़ीद किसी भी चैप्टर की एक्सरसाइज का सोल्यूशन देखने के लिए आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब पर फॉलो करें और ऑनलाइन या होम ट्यूशन पढ़ने के लिए आप हमसे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you.